नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्वास्थ्य विभाग की सीधी भर्ती के बारे में। इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल तथा फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों, आप इंडिया के सभी राज्यों से इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपका सपना है स्वास्थ्य विभाग में काम करने का, सरकारी नौकरी करने का, और यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। दोस्तों यदि आप बारहवीं पास हैं या ग्रेजुएट हैं या आपके पास और भी कोई क्वालिफिकेशन है तो आज की भर्ती के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें सैलरी भी दोस्तों आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी, आपको केंद्रीय सैलरी मिलेगी सेवन सेंट्रल पे कमीशन के हिसाब से, ठीक है। यदि आप चाहते हैं दोस्तों कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइस आगे बढ़ेंगे। जैसा बताया दोस्तों आज हम बात करेंगे स्वास्थ्य विभाग की भर्ती के बारे में। बेसिकली डिपार्टमेंट का पूरा नाम है health and family welfare department. दोस्तों इस भर्ती के लिए आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे, मेल तथा फीमेल दोनों दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात करें तो दोस्तों सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। जैसे बताया कि आपको केंद्रीय सैलरी दी जाएगी सेवन सेंट्रल पे कमीशन के हिसाब से। इसके लिए दोस्तों आपको पोस्ट वाइज नोटिफिकेशन से डिटेल देखना पड़ेगा। और इस भर्ती में जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इसमें आपका एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा पोस्ट वाइज अकॉर्डिंगली, ठीक है दोस्तों। अप्लाई मोड की बात करें तो इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। इस भर्ती के लिए आप 22 फरवरी से ही अप्लाई कर पाएंगे और इसकी दोस्तों लास्ट डेट है 18 मार्च 2023। दोस्तों जहाँ तक फीस की बात है तो फीस तो ज़्यादा है, कैटेगरीज वाइज फीस है बारह सौ रुपये से लेके पंद्रह सौ रुपये। फीस का भुगतान दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से करना है। जहाँ तक आयु सीमा की बात है, एज लिमिट की बात है, तो इस भर्ती के लिए दोस्तों आयु सीमा रखी गई है 18 साल से 25 साल, 27 साल, 30 साल तथा 35 साल। साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज आयु सीमा में छूट भी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है।
तो गाइज इसमें भर्ती होने जा रही है जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की, स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की, एक्सरे टेक्नीशियन रेडियोग्राफी की, मेडिकल सोशल वर्कर की, स्पीच थेरेपिस्ट की, परफ्यूसन असिस्टेंट की, डेंटल मैकेनिकल की, डेंटल मैकेनिक की, अनएस्थेसिया टेक्नीशियन की, फार्मासिस्ट की, फिजियोथेरेपी टेक्नीशियन की तथा अदर पोस्ट की। क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों जो कैंडिडेट बारहवीं पास हैं वो अप्लाई कर सकते हैं जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की पोस्ट के लिए तथा स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए। जो कैंडिडेट बारहवीं पास हैं और उनके पास डिप्लोमा है दोस्तों, या उन्होंने बैचलर डिग्री कर रखी है या मास्टर डिग्री कर रखी है दोस्तों रिलेवेंट डिसिप्लिन में, तो वे अदर पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर पाएंगे। आपको दोस्तों भर्ती की नोटिफिकेशन दिखा देता हूं, इसका लिंक दोस्तों मैंने दे रखा है, ठीक है। और अब बात करेंगे आज की भर्ती के लोकेशन के बारे में। तो बेसिकली आज की भर्ती का लोकेशन है J I P M E R Puducherry, यानी कि आज की भर्ती है दोस्तों Ministry of Health and Family Welfare Department की, ठीक है दोस्तों। और इस भर्ती के लिए आप इंडिया के सभी राज्यों से दोस्तों अप्लाई कर पाएंगे, मेल तथा फीमेल दोनों ही दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो गाइस ये था आज की भर्ती का शॉर्ट डिटेल। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों व जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.